आपने गाना सुना होगा, नशा शराब में होता तो नाचती बोतल। अब बोतल नाचे या ना नाचे, लेकिन नशे में लोग जरूर फजूल की बातें करने लगते हैं। नशे में कई बार आपने देखा होगा खुद को बड़ा साबित करते हुए, लेकिन अब एक ऐसा वीडियो दिखाने हम जा रहे हैं जिसमें एक युवती नशे में खुद को सी बी आई ऑफिसर बता रही है। ये वीडियो भोपाल से आया है, जहां एक युवती ने नशे में धुत होकर खूब ड्रामा किया। युवती नशे में इतनी धुत थी कि राह चलते राहगीरों पर छेड़छाड़ के आरोप लगाने लगी। अब इस बात में कितनी सच्चाई है इसका पता पुलिस लगाएगी, लेकिन उसकी लड़खड़ाती जुबान ये साफ कर रही है कि ये नशे का कमाल है कि लड़की आम से सी बी आई ऑफिसर बन गई। हद तो तब हो गई जब युवती ने खुद को सी बी आई का अधिकारी बताकर पुलिस को धमकी देना शुरू कर दिया। इसके बाद महिला पुलिस को बुलाया गया। महिला पुलिस पहुंची और नशे में धुत इस युवती को गौरव संस्था के पास भेजा गया। यह घटना शाहपुरा के स्वर्ण जयंती पार्क के पीछे अल्टीमेट हाइट्स की है।
प्यार मोहब्बत करना कोई बुरी बात नहीं। राधा कृष्ण की प्रेम कहानी को देखिए, हीर रांझे की प्रेम कहानी को देखिए, लेकिन आजकल की जो प्रेम कहानी है वो उस प्रेम कहानी की तरह नहीं रह गई। आज के प्रेम में प्रेम कम और अश्लीलता ज्यादा है और उसकी एक तस्वीर यू पी के गाजियाबाद में नेशनल हाईवे नौ से सामने आई, जहां एक कपल बाइक पर सवार अश्लील हरकतें करते नजर आया। तस्वीरें देखिए, ये तस्वीर उसी नेशनल हाईवे नौ की है जिसकी हम बात कर रहे हैं। देखिए कैसे युवक युवती बाइक पर बैठे हैं। बाइक चला रहा युवक तो युवती तेल की टंकी पर बाइक सवार की तरफ अपना चेहरा करके गले लगाकर बैठी है। ये तस्वीर बताती है कि आजकल के युवाओं में प्यार का क्या महत्व है। क्या ये स्टंटबाजी प्यार है या फिर ये अश्लील हरकत। वहां से गुजर रहे एक कार सवार युवक ने इसका वीडियो बना लिया। वीडियो सामने आने के बाद गाजियाबाद ट्रैफिक पुलिस ने मामले में कार्रवाई करते हुए इक्कीस हजार रुपए का चालान काटा है।
अगर किसी गुनाह का शक पुलिस को किसी पर हो तो वो पूछताछ करेगी। अगर आप सही हैं तो आप सहयोग करेंगे और गलत हैं तो विरोध करेंगे। कई बार ऐसा भी होता है कि इंसान सही रहते हुए भी पूछताछ से परेशान हो जाता है और विरोध करता है। अब जो खबर हम आपको दिखाने जा रहे हैं, इस खबर में कुछ ऐसा ही मामला सामने आया है। दरअसल राहुल राजवत नाम के एक युवक से पुलिस किसी मामले को लेकर पूछताछ करती है, लेकिन युवक इस पूछताछ से परेशान हो जाता है, इतना परेशान कि वह हजीरा चौराहे पर आत्मदाह करने पहुंच जाता है। युवक चौराहे पर मिट्टी का तेल डालकर आत्मदाह करने की कोशिश करता है। पुलिस रोकना चाहती है, लेकिन उसके सहयोगी हंगामा करने लगते हैं और फिर पुलिस दिखाती है एक अलग रूप। ये अलग रूप तस्वीरों में देख सकते हैं आप। हंगामा कर रहे युवक के सहयोगी को पुलिस दौड़ा दौड़ा कर खदेड़ती नजर आती है। राहुल राजावत का आरोप है कि पुलिस उसे परेशान कर रही है, लेकिन बाद में कितनी सच्चाई है ये जांच का विषय है।
सरकारी जमीन, अवैध मकान, निगम का एक्शन, चला बुलडोजर और ध्वस्त हो गया मकान। ये सब कुछ हुआ खरगोन में। दरअसल सरकारी जमीन पर अवैध रूप से मकान का निर्माण करवाया गया था। वो भी कोई एक दो मकान नहीं बल्कि पूरे पांच मकान बनाए गए थे। अवैध रूप से बनाए गए मकानों पर निगम की नजर पड़ी तो निगम एक्शन मोड में आया और कार्रवाई की। निगम ने अवैध रूप से बनाए गए मकान पर कार्रवाई करते हुए बुलडोजर चलवाया और सभी मकानों को ध्वस्त कर दिया गया। तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि दो मंजिला इमारत कैसे मिनटों में ध्वस्त कर दी गई। निगम ने कार्रवाई के लिए पुलिस की भी मदद ली और पुलिस की मौजूदगी में अवैध रूप से बनाए गए पांच मकानों को ध्वस्त कर दिया गया। पहले शिक्षक को बाहर बुलाया और फिर ठाए ठाए गोलियां बरसा दी। ये तस्वीर मुरैना के सिविल लाइन थाना क्षेत्र के जौरा रोड स्थित मैदा फैक्ट्री के पास की है, जहां दो छात्रों ने अपने ही शिक्षक को गोली मार दी, जिसकी तस्वीरें कैमरे में कैद हो गईं। देखिए कैसे इन दोनों छात्रों ने अपने शिक्षक पर गोलियां बरसाईं। ये शिक्षक गुड इंग्लिश education के नाम से कोचिंग चलाते हैं और दोनों गोली चलाने वाले कोचिंग छात्र हैं। दोनों का नाम विकास और विनय है। जिसने शिक्षक पर गोलियां बरसाईं, वहीं मौके पर पहुंची पुलिस सी सी टी वी के आधार पर मामले की जांच में जुट गई है।
शुक्र मनाइए कि रील नहीं रियल का मामला था, इसीलिए आज जेल में बंद है, वरना तो पूरे राजगढ़ को नाकों चने चबवा दिए इस बदमाश लंगूर ने। एक दो नहीं, करीब करीब पंद्रह लोगों में ऐसी दहशत तारी हुई है कि जिंदगी भर बंदर का नाम सुनकर खुद को घर में बंद कर लेंगे। एक महीने उत्पात मचाने के बाद धरा गया है। लोगों पर हमला करके फरार होने का तरीका ऐसा कि रियल डॉन शर्म से डूब जाए। बड़ी मुश्किल से एक सी सी टी वी में पकड़ आया इसकी हिंसक शरारत का सबूत। यही था इस गुनहगार के काम करने का तरीका। हर उम्र के लोगों को शिकार बनाने वाला ये शातिर तेजी से अपनी लोकेशन बदल लेता था। एक दिन तो अपनी गुंडई की टेरिटरी बदलते हुए नागर मोहल्ला मेन मार्केट में तीन लोगों को एक साथ इसने अपना शिकार बना लिया। लोगों को तो ये सिर्फ काट रहा था, लेकिन वन विभाग के तो रसूख की नाक पर निशान बना दिए इसने। आखिरकार कोशिश शुरू हुई। तो यह था लंगूर का तरीका, छलिया की तरह आता और चमत्कार की तरह गायब हो जाता। राजगढ़ की टीम ने आसपास के जिलों से मदद मांगी। थोड़े इंतजार के बाद आई Ujjain regional wild life rescue squad ने इसे ट्रैंकुलाइजर का इस्तेमाल कर पकड़ा।
फिलहाल टीम रुककर इसके दूसरे उत्पाती साथी की तलाश कर रही है। हालांकि टीम के लिए इसे गिरफ्त में लेना आसान नहीं था। किसी शातिर अपराधी की तरह पहले तो इसे ड्रोन की मदद से ढूंढा गया, फिर गन शॉट दिया गया। इसके बाद भी ये उद्धव नगर की तरफ भागता रहा। फिर फलौदी कॉलोनी के पास एक छत पर बेहोश हुआ, तब कहीं जाकर पकड़ाया। गुंडों के जुलूस से ज्यादा भीड़ जुटी इसे देखने के लिए।
ये धधकती आग और अस्पताल के बिस्तर पर मरीज शिवपुरी में सिलेंडर ब्लास्ट की पूरी कहानी बता रही है। दरअसल शिवपुरी के फतेहपुर इलाके में थिंक गैस पाइपलाइन का काम चल रहा था और इस दौरान पाइपलाइन में गैस लीकेज हुआ और देखते ही देखते पाइपलाइन में आग भड़क गई। ये आग इतनी तेज थी कि घर के अंदर रखे सिलेंडर को भी इसने अपनी चपेट में ले लिया और फिर सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया। ब्लास्ट इतना जोरदार था कि पूरा इलाका आग की चपेट में आ गया। आग लगते ही अफरा तफरी का माहौल बन गया। वहीं इस ब्लास्ट में पांच लोग घायल भी हो गए, जिन्हें आनन फानन में अस्पताल में भर्ती करवाया गया। सभी घायलों का अस्पताल में इलाज जारी है, तो वहीं कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया।
गर्मी का प्रचंड रूप देखने के बाद आज इंदौर वासियों को बारिश की फुहार नजर आई, लेकिन ये बारिश की फुहार ने नगर निगम की पोल खोल कर रख दी। भले ही इंदौर वासियों को गर्मी से राहत मिली हो, लेकिन सड़कों पर जिस तरह जगह जगह पानी जमा हुआ उससे परेशानियां बढ़ गईं। तस्वीरें देखिए, हालात ये हैं कि पौष इलाके में भी घुटने भर पानी जमा हो गया, गाड़ियां रेंग रेंग कर चलने लगीं। बाइक वालों की बाइक बंद हो रही थी तो कार वाले कछुए की चाल चलने पर मजबूर हो गए। ये नजारा कलेक्टर ऑफिस से लेकर मां हरसिद्धि मंदिर तक का है। इस रास्ते को नगर निगम ने आदर्श मार्ग घोषित कर रखा है। अब सोचिए कि आदर्श मार्ग का यह हाल है तो फिर जो मार्ग आदर्श नहीं है उनका क्या हाल होगा। कुछ ऐसा ही हाल खजराना गणेश मंदिर मार्ग का है। एबी रोड में इससे भी बुरा हाल। जल निकासी की उचित व्यवस्था नहीं है, जिसकी वजह से ऐसे हालात पहली ही बारिश में देखने को मिले। अब सोचिए, ये तो पहली बारिश है, आने वाले दिनों में जब बारिश का दौर लगातार जारी रहेगा तो क्या होगा।
बारिश आई तो ऐसी आई कि परेशानियों को साथ लाई, वो जिंदगी पर आफत वाली परेशानियां। ये तस्वीरें निवाड़ी के कुंवरपुरा की हैं, जहां देर रात मूसलाधार बारिश के कारण गांव से निकलने वाला नाला उफान पर आ गया। वहीं एक वीडियो सामने आया जिसमें देख सकते हैं कि उफान मार रहे इस नाले को पार करते वक्त एक बाइक सवार नाले में ही बह गया। तस्वीरें देखिए कैसे बाइक सवार नाले में बहा जा रहा है। बाइक चालक की पहचान पवन कुशवाहा टहरौली के रूप में हुई है। वह कुंवरपुरा गांव के टहरौली जा रहा था और टहरौली जाते वक्त उसके साथ ये हादसा हो गया।
चिलचिलाती गर्मी, तपिश, पिछले कुछ महीने से chhattisgarh का यही सब हाल चल रहा है, लेकिन मौसम बदला और अब मौसम का मिजाज अलग हो गया है। दरअसल chhattisgarh में मानसून से पहले प्री मानसून सिस्टम से कई हिस्सों में हल्की बारिश हुई, जिसके बाद दक्षिण और मध्य chhattisgarh में तापमान में गिरावट आई है। राजधानी रायपुर में जहां बादल छाए हुए हैं तो वहीं कवर्धा में भी काले बादल देखने को मिल रहे हैं। लोगों को गर्मी से राहत मिली। कोंडा गांव में भी मौसम बदला। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो दिन तक प्री मानसून की गरज चमक के साथ बारिश के आसार हैं।
महाकाल की नगरी धार्मिक होने के साथ साथ विज्ञान की भी नगरी कही जाती है। मान्यता है कि काल गणना का केंद्र उज्जैन रहा है। यहाँ स्थित जीवाजी वेधशाला में पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा और कालचक्र को आसानी से समझा जा सकता है। बाईस जून को साल का सबसे बड़ा दिन और आज के दिन दोपहर में बारह बजकर अट्ठाईस मिनट पर कर्क रेखा के आसपास वाले सभी स्थानों पर आम जन की परछाई गायब हो जाती है। ऐसा पहली बार नहीं, हर साल होता है। सूर्य बारह जून को उत्तरायण से दक्षिणायन की ओर प्रवेश करता है, जिससे दिन छोटा और रात बड़ी होने लगती है। बाईस जून का दिन तेरह घंटे चौंतीस मिनट का तो रात दस घंटे छब्बीस मिनट की होती है। साथ ही सूर्य की चरम क्रांति इस दिन तेईस डिग्री छब्बीस मिनट और सोलह दशमलव सात सेकंड होती है। बाईस जून के बाद दिन छोटे और रात बड़ी होंगी।
लापरवाही से गाड़ी चलाना और यातायात नियमों की अनदेखी सड़क पर करना हादसों का सर्वप्रमुख कारण होता है। अगर हम यातायात नियमों का ठीक से पालन नहीं करें तो हादसा होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं और यही सब वजह है कि भारत में हर साल लगभग अस्सी हजार लोग सड़क दुर्घटना में मारे जाते हैं, जो कि पूरी दुनिया में होने वाली कुल मृत्यु का तेरह प्रतिशत है। सड़क हादसे की एक तस्वीर श्योपुर से सामने आई। अनियंत्रित होकर एक निजी बस सड़क से उतरकर खाई में पलट गई। बस में सवार करीब पच्चीस यात्री घायल हो गए। घायल यात्रियों में महिलाओं और बच्चों समेत पुरुष भी शामिल हैं। वहीं दो लोगों की हालत नाजुक बनी हुई है। सभी को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। बता दें कि स्लीपर बस विजयपुर से जयपुर के लिए जा रही थी। ये दुर्घटना मानपुर थाना इलाके के चकबमुलिया गांव के पास हुई।
शाजापुर के आगरा मुंबई नेशनल हाईवे पर रोजवास टोल टैक्स के पास एक बार फिर जोरदार टक्कर से दुर्घटना हो गई। हादसे में एक ट्रक और जीप की जोरदार भिड़ंत हो गई। जीप में सवार एक शख्स की मौत हो गई, जबकि दस लोग इसमें घायल हो गए। घायलों में चार की हालत गंभीर बनी हुई है। बेहतर इलाज के लिए इंदौर रेफर किया गया है। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पुलिस पहुंची और एम्बुलेंस लेकर घायलों को तुरंत अस्पताल पहुंचाया गया। हादसे का शिकार हुए सभी लोग शाजापुर के निवासी बताए जा रहे हैं, जो कि हाट बाजार करके उज्जैन से लौट रहे थे। तभी टोल टैक्स के नजदीक इनकी जीप सामने से आ रहे एक ट्रक से टकरा गई। जीप में कुल ग्यारह लोग सवार थे। हादसा इतना भयानक था कि जीप पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। इसमें फंसे घायलों को खासी परेशानी के साथ बाहर निकाला जा सका। हादसे की खबर मिलते ही कोतवाली थाना प्रभारी सहित पुलिस के आला अधिकारी जिला अस्पताल पहुंचे और घायलों का हाल जाना। वहीं हादसे के बाद अस्पताल में अफरा तफरी का माहौल दिखा। पुलिस ने आरोपी ट्रक चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। हादसे की एक और तस्वीर बिलासपुर से सामने आई। तेज रफ्तार कार डिवाइडर से टकराकर पलट गई। कार के पलटते ही कार में आग लग गई। हादसे में कार सवार तीन लोग घायल हो गए। घायलों को अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। यह हादसा तोरवा के पिंडलवार नर्सिंग होम के पास हुआ था। वहीं हादसे का सी सी टी वी फुटेज सामने आया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कार तेजी से आ रही है। वहीं नर्सिंग होम के पास आते ही कार अनियंत्रित होकर पलट गई, जिसके बाद कार में आग लग गई। देखिए आग कितनी भयानक है और कार को अपनी चपेट में ले लिया। वहीं कड़ी मशक्कत के बाद सभी कार सवार को समय रहते बाहर निकाल लिया गया।
पहले ट्रांसफार्मर में चिंगारी उठी, फिर चिंगारी आग में बदल गई, फिर देखते ही देखते ट्रांसफार्मर में उठी चिंगारी दुकान तक फैल गई और उसके बाद जो हुआ तस्वीरों में देखिए। तस्वीरें देखकर समझ गए होंगे कि चिंगारी से बनी ये आग कोई हल्की फुल्की आग नहीं, बल्कि आग ने फर्नीचर की दुकान को जद में ले लिया। दो तस्वीरें देखिए, पहले ट्रांसफार्मर में चिंगारी निकली और अब देखिए दुकान आग की जद में है। देखते ही देखते आग बेकाबू हो गई और पूरी दुकान अपनी चपेट में ले लिया। आग की लपटें करीब बीस से तीस फीट ऊंची ऊपर तक उठी। वहीं आग लगने से भारी नुकसान हुआ है। दुकान में रखे लाखों का सामान जलकर खाक हो गया। हालांकि कुछ वक्त के बाद सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की टीम वहां पर पहुंची और आग पर काबू पाया।
एक बार फिर संजीवनी एक सौ आठ एम्बुलेंस ने मानवता का परिचय दिया है। दरअसल कोरबा के पोड़ी उपरोड़ा ब्लॉक के आमा खोखरा में एक व्यक्ति बीमार हो गया, जिसके बाद उसे अस्पताल ले जाने की नौबत आई। बीमार व्यक्ति को अस्पताल ले जाने के लिए एम्बुलेंस की जरूरत थी, लेकिन खराब सड़क एक बार फिर एम्बुलेंस को बीमार व्यक्ति तक पहुंचने में बाधा बनी, जिसके बाद संजीवनी एक सौ आठ एम्बुलेंस के नाम से लोगों के द्वारा चलने वाली एम्बुलेंस पहुंची और बीमार व्यक्ति को खाट पर लेकर निकल पड़ी। दरअसल संजीवनी एम्बुलेंस उन इलाकों में मुस्तैद रहती है जहां की सड़कें खराब हैं, जहां एम्बुलेंस बीमार व्यक्ति तक नहीं पहुंच पाती। उस बीमार व्यक्ति को खाट पर लेकर एम्बुलेंस तक पहुंचाने का काम संजीवनी एक सौ आठ एम्बुलेंस करती है। हालांकि ये तस्वीर कई सारे सवाल भी खड़े करती है और पूछती है कि गांव-गांव तक सड़कें कब तक पहुंचेंगी। दृष्टि सहस्त्र चंद्रो, यानी वो जो एक हजार पूर्णिमा के चांद या फुल मून देख चुका हो। ये वाक्य उस गिफ्ट को चुनने का आधार है जो अमेरिका के स्टेट विजिट पर गए pm modi ने प्रेसिडेंट बाइडेन को दिया। pm modi ने अमेरिका के राष्ट्रपति को दस दानम भी भेंट दी। दस दानम के तहत एक हजार फुल मून देखने वाले व्यक्ति को दस चीजें भेंट की जाती हैं। pm modi ने भारतीय परंपराओं, संस्कृति की झलक पेश करती दस दानम बाइडेन को भेंट की है। pm modi ने बाइडेन को एक विशेष चंदन का डिब्बा भी भेंट किया, जिसे जयपुर के एक मास्टर शिल्पकार ने अपने हाथों से बनाया है। ये डिब्बा मैसूर के चंदन की लकड़ी से बनाया गया है। इस बॉक्स में भगवान गणेश की मूर्ति है। मूर्ति को कोलकाता के चांदी कारीगरों के एक परिवार ने अपने हाथों से बनाया। बॉक्स में एक दिया भी है। चांदी के इस दिए को भी इन कारीगरों ने बनाया है। pm modi ने इस डिब्बे में बाइडेन को दस चांदी के डिब्बे भी दिए, जो भारतीय संस्कृति के अनुसार दस दान हैं। इन बॉक्स में दस दान राशियां हैं। गौदान के लिए चांदी का नारियल, भूदान के लिए मैसूर से लाया गया चंदन का सुगंधित टुकड़ा, तिलदान के लिए तमिलनाडु से लाए गए तिल के बीज, हिरण्यदान के रूप में राजस्थान में बना सोने का सिक्का, रौपी दान के रूप में चांदी का सिक्का और लवण दान के लिए गुजरात का नमक दिया गया। pm modi ने बाइडेन को दस प्रिंसिपल ऑफ उपनिषद किताब भी भेंट की।
शिरडी के साईं बाबा में भक्तों की असीम श्रद्धा है। यही कारण है कि साईं दरबार में श्रद्धालुओं का तांता लगा रहता है। बाबा के दरबार में आए श्रद्धालु दिल खोलकर दान भी करते हैं। पिछले डेढ़ महीने में भी साईं के भक्तों ने साईं के चरणों में जमकर चढ़ावा चढ़ाया है, जिसके कारण बाबा की झोली रुपए पैसों के साथ साथ सोने और चांदी से भी भर चुकी है।
जानकारी के मुताबिक गर्मी की छुट्टियों के दौरान करीब छब्बीस लाख भक्तों ने साई समाधि के दर्शन किए और इस दौरान भक्तों ने सैंतालीस करोड़ का दान दिया है। शिरडी साई संस्थान की ओर से बताया गया है कि हुंडियों के खोलने के बाद दान में मिली रकम की गिनती की गई। साई संस्था के सी ई ओ पी शिवा शंकर ने बताया कि पच्चीस अप्रैल से पंद्रह जून तक छब्बीस लाख भक्तों ने समाधि के दर्शन किए, जिसमें बाईस लाख भक्तों साई प्रसाद लाने में प्रसाद भी ग्रहण किया। साई दरबार आए भक्तों ने कैश, चेक, डी डी और ऑनलाइन सैंतालीस करोड़ रुपए दान किए, जबकि इस दौरान दो किलो सोना और बावन किलो चांदी भी जमा हुई।
उधमपुर की बेटी ने अपने पावर से पूरे जम्मू कश्मीर का नाम रोशन किया है। जी हां, उधमपुर की रहने वाली रिया महाजन ने झारखंड की राजधानी रांची में हुई राष्ट्रीय जूनियर पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में दो कांस्य पदक हासिल किया। रिया की सफलता के बाद रिया के परिजन इलाके में काफी खुशी है। रिया ने कहा कि उनके सफलता में परिवार का बहुत बड़ा योगदान रहा है। रिया ने कहा कि परिवार के साथ जिम वालों का भी विशेष सहयोग रहा। परिवार ने जहां एक लड़की होने के बावजूद मुझे इस तरह की प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए भेजा और हर संभव सहायता भी की, वहीं जिम वालों ने भी मेरी तैयारी के लिए काफी साथ दिया। वे प्रतियोगिता की तैयारी के लिए तीन से चार घंटे तक लगातार जिम में कसरत करती थी, जिसमें उनके जिम ट्रेनर ने भी उनकी काफी मदद की। खेलों को बढ़ावा देने के लिए रिया ने pm modi की तारीफ की और उनसे अनुरोध किया कि पावर लिफ्टिंग को भी प्रोत्साहित किया जाए ताकि उन जैसे लड़कियों का हौसला और बढ़ सके। कई राज्यों में अभी भी मानसून का इंतजार हो रहा है। वहीं असम में लगातार बारिश के कारण कई इलाके बाढ़ की चपेट में हैं। जानकारी के मुताबिक प्रदेश के बीस जिलों के तकरीबन सवा लाख लोग इस भयंकर बाढ़ से प्रभावित हैं। नलबाड़ी जिले में तो बाढ़ के हालात बद से बदतर हो गए हैं। जिले के कई गांवों में पानी भरा हुआ है। कई गांवों का मुख्य इलाकों से संपर्क कट गया है, जिससे लोगों को कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक नलबाड़ी जिले में बाढ़ से तकरीबन पचास हजार की आबादी प्रभावित हुई है। असम राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की रिपोर्ट के अनुसार असम के साथ सटे कई पड़ोसी राज्यों और भूटान देश में लगातार हो रही मूसलाधार बारिश की वजह से कई नदियों का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर बह रहा है। इस कारण असम के नए इलाकों में बाढ़ की स्थिति पैदा हो गई है। पूरे राज्य के चार सौ चौवालीस गांव पूरी तरह बाढ़ के पानी में डूबे नजर आ रहे हैं। वहीं मौसम विभाग ने अगले पांच दिनों के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। ऐसे में बाढ़ से हालात और बिगड़ने की आशंका जताई जा रही है।